इस साल पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं। चुनाव आयोग ने यह भी साफ कर दिया है कि चुनाव तय समय पर ही होंगे। ऐसे में सभी चुनावी राज्यों में सियासी हलचलें तेजी से हो गई हैं और नेताओं ने अजीब गरीब बयान सुनाने को भी दिखाई दे रहे हैं। वैसे तो देश में पांच राज्यों में चुनाव होने वाला है, पर सबसे ज्यादा चर्चा Uttar Pradesh चुनाव की है। 403 विधानसभा सीट वाले इस प्रदेश में सभी राजनीतिक दलों ने अपनी पूरी ताकत झोंक दी है। हम बता दें, अभी वर्तमान में bjp की सरकार है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है। जब चुनाव हो और बयानबाजी ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। राजनीतिक बयानबाजी से नेता एक दूसरे पर निशाना साध रहे हैं। चुनावी वादों ने भी बौछार होने लगी है, बल्कि चुनाव जीतने के बाद वो वादे पूरे होंगे या नहीं होंगे, पर अभी तो नेता जनता से वादे करते जा रहे हैं और धरना प्रदर्शन भी खूब होने लगा है। इसी वादे में एक अजीबोगरीब बात सुनने को मिली। samajwadi party के राष्ट्रीय अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने कहा कि हर दिन श्री कृष्ण मेरे सपने में आते हैं और कहते हैं कि हमारी सरकार बनने जा रही है। अखिलेश ने press confreence में कहा, रात में हमारे सपने में आए थे, कह रहे थे आपकी सरकार बनने जा रही है। एक बार नहीं आए, हर दिन आते हैं। कोई ऐसा दिन नहीं जब हमारे सपने में आकर ये नहीं कहें कि आपकी सरकार बनने जा रही है। अब तो वक्त बताएगा कि भैया जी का सपना पूरा होता है या टूटता है। हम उम्मीद करते हैं कि भैया जी आपका सपना पूरा हो, पर यूपी के लोगों के सपने में भगवान आए और सही गलत का फर्क बताएं। आगे Akhilesh Yadav ने कहा कि हमारे बाबा मुख्यमंत्री फेल हो चुके हैं, अब उन्हें कोई पास नहीं कर सकता है। सबसे हैरानगी की बात ये दिख रही है, इस बार Uttar Pradesh के चुनावी हलचलों में ये भगवान भी सपने में आने लगे हैं। वाह अखिलेश जी, क्या बात है, क्या सपना देखते हैं आप।